Hello students, I welcome you all to the Sadhana tutorials. इस वीडियो लेक्चर में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं NCERT की Exercise 6.2, है ना। तो इस इंट्रोडक्शन में, ठीक है, NCERT के Exercise 6.2 में जितने भी क्वेश्चंस है वो सारे क्वेश्चंस हम यहाँ पे कवर करने वाले हैं, ठीक है। तो इसके इंट्रोडक्शन में हमने देखा था कि किसी भी इनइक्वालिटी का, linear inequality का विद the two variables हम लोग ग्राफिकल सॉल्यूशन कैसे निकालते हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करेंगे विद the example. यहाँ पे मैंने कॉमन क्वेश्चन ले रखा है कि solve the following inequalities graphically in two dimensional plane. तो इस एक्सरसाइज में जितने भी क्वेश्चंस है उन सारे के सारे क्वेश्चंस में आपको क्या करना है, ग्राफिकली सॉल्यूशन निकालना है, ठीक है। तो हम एग्जाम्पल नंबर 1 के साथ स्टार्ट करेंगे। चलिए, ठीक है, स्टार्ट करते हैं with example number 1। Example number 1 में आपको इनइक्वालिटी दिया हुआ है x plus y is less than 5, है ना। क्या दिया हुआ है, x plus y is less than 5। तो इस इनइक्वालिटी का हम क्या करेंगे, ग्राफिकली सॉल्यूशन निकालेंगे। लिखिएगा सॉल्यूशन, ठीक है, सॉल्यूशन लिखिएगा। सबसे पहले तो जो इनइक्वालिटी आपको दिया हुआ है उसको हम लोग नोट कर लेंगे, गिवन, ठीक है, गिवन इन इक्वेशन, ठीक है, गिवन इन इक्वेशन। आप इनइक्वालिटी बोलो या फिर इन इक्वेशन बोलो, दोनों ही सेम बात है, ठीक है ना। So given in equation is, क्या दिया हुआ है आपको यहाँ पे, x plus y less than 5, है ना, x plus y is less than 5। इसको आप दे देना इक्वेशन नंबर 1, है ना। Then इसको हम क्या अज्यूम करेंगे, इस इनइक्वालिटी को हम इक्वालिटी अज्यूम करेंगे, ठीक है ना। इस इनइक्वालिटी को हम क्या करेंगे, इक्वालिटी अज्यूम करेंगे, किसी लाइन, ठीक है, लाइन ड्रॉ करेंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखो x plus y less than 5 है, तो इसी को आप क्या करेंगे, let x plus y is equals to 5, है ना। Now x plus y is equals to 5 is what, is a equation of straight line, है ना। ये किसका इक्वेशन है, equation of straight line which cuts the coordinates at 2 points, है ना, which cuts the axis, x axis and y axis at 2 points, है ना। एक x axis पे कट करेगी और एक पॉइंट पे कहां पे कट करेगी, y axis पे कट करेगी, है ना। तो इसके अगर हमें कोऑर्डिनेट फाइंड करना है तो हम किस तरीके से कर सकते हैं, ठीक है। तो मैंने जैसे कि आपको बताया था कि अगर आपको x coordinate find करना है तो आपको y put 0 put करना पड़ेगा, और अगर y coordinate find करना है तो आपको क्या पुट करना पड़ेगा, x को 0 करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो आप इस तरीके से एक पहले बॉक्स बना लो, ठीक है, जैसा कि जिसमें हम लोग क्या करेंगे, कोऑर्डिनेट्स नोट कर लेंगे। जैसे ये हमारा मान लो x है, ये y है, और ये पॉइंट हमारा a है और ये पॉइंट हमारा b है, ठीक है ना। तो अगर मुझे x coordinate find करना है तो मैं क्या करूंगा, y को 0 पुट करूंगा। तो भाई साहब अगर हमने y को 0 पुट कर दिया तो यहाँ पे जो x की वैल्यू है हमें क्या मिलेगी, इस इक्वेशन में अगर आप y की जगह पे 0 पुट कर दो तो 0 प्लस x कितना हो जाएगा, x, और यहाँ पे is equals to कितना आएगा, 5 आ जाएगा, ठीक है। Then तो जब हमने y की वैल्यू 0 रखी तो मुझे x की वैल्यू कितनी मिली, 5 मिली, ठीक है। दूसरी बात, जब हम यहाँ पे अगर हमें अभी x coordinate sorry y coordinate find करना है तो हम क्या करेंगे, 0 X को 0 पुट कर देंगे। तो अगर आप x is equal to 0 put करते हो तो यहाँ पे देखो आपको क्या मिलेगा, y मिलेगा। 0 plus y is y, y is equal to कितना है 5, तो y का वैल्यू आपको कितना मिलेगा 5। इसका मतलब क्या है कि जब मैंने x coordinate को 0 रखा तो y की वैल्यू मुझे कितनी मिली यहाँ पे 5 मिली, है ना। तो a के जो कोऑर्डिनेट्स है वो क्या हो गए 5, 0 और b के कोऑर्डिनेट्स है वो क्या हो गए 0, 5, ठीक है। तो आप लिखिएगा सो देयरफॉर, ठीक है, therefore a of 5, 0 and, ठीक है, and b of 0, 5 are the coordinates, are the coordinates of line, किस लाइन के कोऑर्डिनेट्स हैं, ठीक है, are the coordinates of the line, ठीक है, किस लाइन के कोऑर्डिनेट्स हैं, x plus y is equals to 5, है ना। ये जो लाइन है ये क्या करेगी, x axis को पॉइंट A में कट करेगी और y axis को क्या करेगी, पॉइंट B में कट करेगी। पॉइंट A के कोऑर्डिनेट क्या है 5, 0, पॉइंट B के कोऑर्डिनेट्स क्या है 0, 5 है। तो यहाँ पे हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे, लाइन को ड्रॉ कर लेंगे, ठीक है ना। क्या करेंगे हम, लाइन ड्रॉ कर लेंगे। तो मान लो जैसे ये हमारा y axis हो गया, है ना, ये क्या हो गया हमारा y axis और ये हो जाएगा हमारा x axis, ठीक है, ठीक है ना। ये हो गया हमारा x axis, ये हो गया हमारा y axis, ठीक है। ये क्या हो जाएगा हमारा y dash, और इसे हम क्या कहते हैं भाई साहब, है ना, इसे हम क्या कहते हैं x dash, ठीक है, इसको हम कहते हैं x dash. ये होता है आपका ओरिजिन, ठीक है ना, ये क्या होता है आपका ओरिजिन। और ये मान लो ये पॉइंट आपका 1 है, ये पॉइंट आपका 2 है, ये पॉइंट आपका 3 है। कहाँ तक लेने हमें मैक्सिमम क्या है 5, है ना, तो 5 नंबर्स आने चाहिए। इस तरीके से आप अपने इसमें ड्रॉ करना प्रॉपरली स्केल से। ये 4 हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका 5, ठीक है, ये हो जाएगा 5, ये हो जाएगा आपका 6। वैसे ही यहाँ पे आएगा 1, यहाँ पे आना चाहिए 2, यहाँ पे आ जाएगा आपका 3, यहाँ पे आ जाएगा आपका 4, यहाँ पे कहीं तो भी आएगा आपका 5, ठीक है ना। तो यहीं पे नीचे क्या आएगा -1, ठीक है, -2, ठीक है, ये -3, ये हो जाएगा -4 और ये क्या होना चाहिए -5। वैसे ये हो जाएगा आपका -1, ये हो जाएगा आपका -2, ये हो जाएगा आपका -3, है ना, ये क्या हो जाएगा आपका -4 और ये क्या होना चाहिए आपका -5, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, ठीक है, अब हमें क्या करना है, एक ऐसी लाइन ड्रॉ करनी है जिसके कोऑर्डिनेट्स क्या है 5, 0 एंड 0, 5। तो भाई साहब 5, 0 यहाँ पे x coordinate 5 है, y coordinate क्या है 0 है, है ना। तो y coordinate 0 कहाँ पे होता है, ऑन the x axis, है ना। Y coordinate 0 कहाँ पे होता है, ऑन the x axis, मतलब ये पॉइंट हो जाएगा आपका वाला, है ना, क्या हो जाएगा ये पॉइंट हो जाएगा, है ना। और इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट जो है वो क्या है 5, 0, है ना, क्या है 5, 0। और इसको हम नाम दे देंगे पॉइंट ए, है ना, इसको हम नाम दे देंगे यहाँ पे पॉइंट ए, है ना, इसको हम नाम दे देंगे पॉइंट ए। वैसे ही नेक्स्ट पॉइंट क्या है बी, 0, 5। तो यहाँ पे x coordinate 0 है, y coordinate क्या है, 5 है। तो x coordinate 0 कहाँ पे होता है, ऑन the y axis, और y coordinate क्या है, 5 है। तो ये पॉइंट कहाँ पे आएगा, यहाँ पे आएगा, ठीक है ना, कहाँ पे आएगा, इस तरीके से आएगा। और इसके कोऑर्डिनेट्स आप क्या लिखेंगे, 0, 5, और ये जो पॉइंट है इसको हम नाम दे देंगे b, है ना। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले लाइन ड्रॉ करनी है जो इन दो पॉइंट्स को कनेक्ट कर रही हो, है ना। आपको लाइन ड्रॉ करनी है जो इन दो पॉइंट्स को क्या कर रही हो, कनेक्ट कर रही हो। अब देखो दो तरीके की लाइन हम लोग ड्रॉ करते हैं, एक तो हम लोग क्या करते हैं, डॉटेड लाइन ड्रॉ करते हैं, और दूसरी हम क्या करते हैं, डार्क लाइन ड्रॉ करते हैं। अब यहाँ पे देखो इनइक्वालिटी क्या है, लेस वाली इनइक्वालिटी है, है ना। तो जब भी लेस वाली इनइक्वालिटी आएगी तो आपको लाइन कैसी ड्रॉ करनी है, डॉटेड। वाई? क्योंकि जब इस टाइप की इनइक्वालिटी होती है तो इस लाइन के ऊपर जो पॉइंट्स है वो सॉल्यूशन रीजन में इंक्लूडेड नहीं होते। ये बात बिल्कुल ध्यान में रख लो, ठीक है, कि अगर स्ट्रिक्ट इनइक्वालिटी है, स्ट्रिक्ट इनइक्वालिटी मतलब जिसमें सिंबल लेस देन या फिर ओनली ग्रेटर देन वाला आता है, उसमें वो जो लाइन हम लोग ड्रॉ करेंगे उस लाइन के पॉइंट्स जो है वो सॉल्यूशन रीजन में इंक्लूडेड नहीं होते हैं, इसलिए हमें क्या करना है, डॉटेड लाइन ड्रॉ करना है, ठीक है। और अगर मान लो less than equals to greater than equals to वाला है, उसका मतलब क्या है कि वो स्लैक इनइक्वालिटी है। तो जब स्लैक इनइक्वालिटी आएगी तो वहां पे आपको डार्क लाइन ड्रॉ करना होता है। क्यों? क्योंकि उस समय उस लाइन के ऊपर जो पॉइंट्स प्रेजेंट है वो सॉल्यूशन रीजन में इंक्लूडेड होते हैं, इसलिए हमें वहां पे क्या करना होता है, डार्क लाइन ड्रॉ करना होता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या है, लेस इनइक्वालिटी है, मतलब इस लाइन के ऊपर के पॉइंट सॉल्यूशन रीजन में इंक्लूडेड नहीं है, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे, ठीक है ना, क्या करेंगे, डॉटेड लाइन ड्रॉ करेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आप ऐसे डॉटेड लाइन ड्रॉ कर सकते हो, ठीक है, इस तरीके से आप ऐसे डॉटेड लाइन ड्रॉ कर सकते हो, ठीक है। ये थोड़ी सी टेढ़ी हो गई, ठीक है ना, ये टेढ़ी हो गई। आप बरोबर प्रॉपर स्केल का यूज करके बनाइएगा, ठीक है ना, आप प्रॉपर स्केल का यूज करके बनाइएगा, ठीक है। मैं यहाँ पे स्केल का यूज नहीं कर रहा हूँ इसलिए थोड़ा सा मुझे दिक्कत हो रहा है, ठीक है। आप बरोबर प्रॉपर स्केल का यूज करके इसको बनाइएगा, ठीक है, ठीक है ना। तो अभी आ गई है ना, तो ये हमने डॉटेड लाइन बना दी। इसको आप चाहे तो थोड़ा सा ऐसे डॉटेड डार्क, इसमें भी डॉटेड बना सकते हो, डार्क, है ना, ये डार्क इस तरीके से, ठीक है। डॉटेड लाइन का एंड डार्क लाइन का, डार्क लाइन मतलब जो डॉटेड ना हो, कंटिन्यूअस हो, उस लाइन का इंपॉर्टेंस मैंने आपको बता दिया कि क्या इंपॉर्टेंस है and it is has a huge importance, ठीक है। अब ये लाइन क्या कर रही है, ठीक है ना, ये लाइन क्या कर रही है, ठीक है, ये लाइन क्या कर रही है, इस प्लेन को दो पार्ट्स में डिवाइड कर रही है, है ना। ये जो लाइन आपको दिख रही है, ये लाइन क्या कर रही है, इस प्लेन को दो पार्ट्स में डिवाइड कर रही है। तो ये हो गया हमारा अपर हाफ प्लेन, ये हो गया हमारा लोअर हाफ प्लेन। तो इन दोनों में से कोई भी प्लेन जो है हमारा सॉल्यूशन रीजन हो सकता है। अब इन दोनों में से अपर हाफ प्लेन हमारा सॉल्यूशन रीजन है या फिर लोअर हाफ प्लेन हमारा सॉल्यूशन रीजन है, ये डिसाइड करने के लिए हम क्या करते हैं, कोई भी एक पॉइंट कंसीडर करते हैं ना, कोई भी एक पॉइंट हम क्या करते हैं, कंसीडर करते हैं। तो मान लो कि अगर मैंने यहाँ पे कोई पॉइंट कंसीडर कर लिया है ना, लेकिन वो पॉइंट आपको कैसा लेना है, जो इस लाइन के ऊपर ना हो, है ना। ऐसे पॉइंट आपको, सिर्फ ऐसे पॉइंट आपको लेने हैं जो इस लाइन के ऊपर प्रेजेंट ना हो, ठीक है। तो मान लो जैसे हम यहाँ पे ये पॉइंट हमने कंसीडर कर लिया, ठीक है ना, ये पॉइंट अगर हमने यहाँ पे कंसीडर किया, ठीक है, तो इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स क्या हो जाएंगे भाई साहब, है ना, इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स क्या होने चाहिए। देखो यहाँ पे y coordinate जो है 2 है, और यहाँ पे अगर ऐसी डॉटेड लाइन अगर आप निकाल दो तो आपको दिख रहा होगा कि इसका जो x coordinate है 1 है, इसको नाम दे देंगे हम लोग p, है ना, इसको हम नाम दे देंगे p, और इसके कोऑर्डिनेट्स हम लोग डिनोट कर लेंगे that is 1, sorry है ना 1, 2। X coordinate कितना है 1, y coordinate कितना है 2 है, तो ये पॉइंट P हो गया और इसके कोऑर्डिनेट हो गए 1 2। अब हम वेरीफाई करेंगे कि ये पॉइंट जो है हमने लिया हुआ है 1 2, ये क्या इस इनइक्वालिटी को सेटिस्फाई करता है या फिर नहीं करता है, ठीक है। तो लिखिएगा, ठीक है, now consider, ठीक है, now consider, ठीक है, now consider the point, now consider point, ठीक है, पॉइंट P of 1, 2, ठीक है, टू डिसाइड, ठीक है, टू डिसाइड सॉल्यूशन रीजन, है ना, टू डिसाइड सॉल्यूशन रीजन, ठीक है ना, टू डिसाइड सॉल्यूशन रीजन, ठीक है। तो यहां पे देखो पॉइंट P की वैल्यूज क्या है 1 2, तो अगर आप x की वैल्यू 1 और y की वैल्यू 2 इस इक्वेशन नंबर 1 में पुट कर दोगे तो आपको यहाँ पे क्या मिलेगा, इक्वेशन नंबर 1 will implies क्या मिलेगा, x की वैल्यू कितना लिखना है हमें 1, y की जगह पे हमें क्या रखना है 2, तो ये क्या हो जाएगा 1 + 2, ठीक है, 1 + 2, तो ये क्या है लेस देन 5, 1 + 2 लेस देन 5। अब 1 + 2 क्या होता है वैसा, 1 + 2 is 3, 3 is less than 5। क्या 3 5 से लेस होता है? 3 5 से लेस होता है? जी हाँ बिल्कुल, 3 जो है वो 5 से लेस होता है। इसका मतलब क्या है कि ये क्या है, ट्रू है। और अगर ये ट्रू है इसका मतलब क्या हो गया कि जो पॉइंट हमने लिया हुआ है वो क्या कर रहा है, इस इनइक्वालिटी को सेटिस्फाई कर रहा है, है ना, क्या कर रहा है, इस इनइक्वालिटी को सेटिस्फाई कर रहा है। तो हमने इंट्रोडक्शन में देखा था अगर जो पॉइंट हम ले रहे हैं वो इनइक्वालिटी को सेटिस्फाई करता है तो जिस हाफ प्लेन में वो पॉइंट प्रेजेंट है वो हमारा क्या होता है, सॉल्यूशन रीजन। तो किस हाफ प्लेन में प्रेजेंट है ये, लोअर हाफ प्लेन में प्रेजेंट है, तो ये क्या हो जाएगा हमारा सॉल्यूशन रीजन होगा। तो इसको हम लोग हाईलाइट कर लेंगे भाई साहब, ठीक है ना, इसको हम क्या करेंगे ऐसे हाईलाइट कर लेंगे। तो ये जो पूरा प्लेन है, है ना, ये जो आपको पूरा प्लेन दिख रहा है ये क्या है हमारा सॉल्यूशन रीजन है, है ना। ये जो प्लेन आपको दिख रहा है ना ये क्या है हमारा ऐसा सॉल्यूशन रीजन है, ठीक है।
ठीक है। ये जो प्लेन आपको दिख रहा है ना, ये क्या हो गया हमारा सॉल्यूशन रीजन, ठीक है ना। ये जो प्लेन आपको दिख रहा है ये हो गया हमारा सॉल्यूशन रीजन, ठीक है। यहाँ पे आप एक काम करना, इसको फिर से हम लोग ये कर लेंगे ड्रॉ, ठीक है। जैसे ये लाइन हमने एक्स एक्सिस था हमारा वाला, इसके ऊपर, ठीक है, ये था हमारा, सॉरी ये वाई एक्सिस था और ये क्या था हमारा एक्स एक्सिस था, ठीक है। ये पॉइंट जो है हमारा 1 था, ये पॉइंट हमारा 2 है, ये पॉइंट जो है हमारा 3 है, और ये पॉइंट हमारा क्या था 4, और ये क्या था भाई साहब, ये था हमारा पॉइंट ए, है ना। और ये जो था कोऑर्डिनेट था, कोऑर्डिनेट जो पॉइंट हमने जिस लाइन से हमने लाइन ड्रॉ की हुई है जिस पॉइंट के ऊपर से, ये 5, 0 है, और ये कितना था 5, है ना, ये कितना था 5 था, ठीक है। वैसे यहाँ पे भी नोट कर लेना आप फिर से 1, ये हो गया 2, ठीक है, तो ये हो गया 3, ठीक है, और ये हो गया 4, ठीक है। और यहाँ पे ये जो पॉइंट था, यहाँ पे हमने ये पॉइंट कंसीडर किया था to decide the solution region, that is point P, है ना। पॉइंट क्या था ये P, और इसको हमने नाम दिया था P, और इसके कोऑर्डिनेट्स क्या थे 1 2, है ना। इसके जो कोऑर्डिनेट्स है वो क्या थे हमारे 1 2 थे, ठीक है। तो ये हो गया 1 2, ठीक है। तो ये जो आपको शेडेड पोर्शन दिख रहा है ना, ठीक है, ये जो आपको शेडेड पोर्शन दिख रहा है, this is the solution region, है ना, this is the solution region, क्योंकि जो पॉइंट हमने लिया था वो पॉइंट इस इनइक्वालिटी को सेटिस्फाई कर रहा था, और हमें पता है कि अगर वो पॉइंट इस इनइक्वालिटी को सेटिस्फाई करता है तो वो पॉइंट जिस प्लेन में प्रेजेंट हो वो प्लेन क्या होता है, सॉल्यूशन रीजन होता है, ठीक है ना। क्या होता है, सॉल्यूशन रीजन होता है। और यहाँ से ये लाइन को ना आपको येलो लाइन दिख रही है, ये लाइन जो हमने ड्रॉ की है 2 पॉइंट्स के थ्रू, इसको आप थोड़ा सा डार्क कर लेना, ठीक है। लेकिन लाइन कैसी है, डॉटेड है, भले ही मैं डार्क कर रहा हूं लेकिन लाइन क्या है हमारी, डॉटेड है, ठीक है ना, क्या है, डॉटेड है। डॉटेड लाइन का मतलब क्या होता है कि ये लाइन के ऊपर के जो पॉइंट्स है वो सॉल्यूशन रीजन में इंक्लूडेड नहीं है, है ना। इस डॉटेड लाइन के ऊपर के जो पॉइंट्स है वो सॉल्यूशन रीजन में इंक्लूडेड नहीं है। अगर मैं इसको कंटिन्यूअसली डार्क कर देता, है ना, कंटिन्यूअसली डार्क कर देता, कंटिन्यूअस लाइन बना देता, डार्क लाइन बना देता, तो क्या उसका मतलब क्या हो जाता कि इस सॉल्यूशन, इस लाइन के ऊपर के जो पॉइंट है वो सॉल्यूशन रीजन में इंक्लूडेड है, ठीक है। तो ये क्या हो गया हमारा सॉल्यूशन रीजन, इसको नाम दे देंगे हम लोग, ये क्या है हमारा सॉल्यूशन रीजन, ठीक है ना। जो हमने शेडेड पोर्शन किया हुआ है ये क्या हमारा सॉल्यूशन रीजन है। और इस रीजन में जितने भी पॉइंट्स होते हैं, है ना, इस रीजन में जितने भी पॉइंट्स होते हैं उनके सेट को हम क्या कहते हैं, सॉल्यूशन सेट कहते हैं ना। उसके सेट को हम क्या कहते हैं, सॉल्यूशन सेट कहते हैं। अब मान लो जैसे हमने ना यहाँ पे इसको क्रॉस वेरीफाई करने के लिए कि हमने जो रीजन शेडेड किया हुआ है करेक्ट है या नहीं है, आप एक काम कर सकते हो, कोई एक और पॉइंट यहाँ पे आप लेके देखो। जैसे हमने यहाँ पे मान लो कि जैसे मैं यहाँ पे ये पॉइंट ले रहा हूँ, है ना, मैं 6 2 ले रहा हूँ मैं, ठीक है, कि मान लो ये पॉइंट आपने ले लिया। अब ये पॉइंट आप देख सकते हो कि अपर हाफ प्लेन में है, तो इसके जो कोऑर्डिनेट्स है, ठीक है ना, इसके जो कोऑर्डिनेट्स है वो क्या बनेंगे, ठीक है, इसके जो कोऑर्डिनेट्स है वो क्या बनेंगे, इसको नाम दे दो आप P1, है ना, P1, just हमारी इंफॉर्मेशन के लिए जस्ट आपको बताना इसलिए मैं लिख रहा हूँ, ठीक है। और इसके जो कोऑर्डिनेट्स है वो क्या हो जाएंगे भाई साहब, 6, 2, है ना, क्या हो जाएंगे 6, 2, है ना। इसका जो x coordinate है वो कितना है, 6 है, y coordinate जो है कितना है, 2 है। अब देखो इसके लिए इनइक्वालिटी चेक करो, सेटिस्फाई होती है या नहीं होती है। So for P1 is equal to, अगर इस इनइक्वालिटी में मैं x का वैल्यू 6 और y का वैल्यू 2 रखूंगा तो क्या मिलेगा, 6 + 2 लेस देन 5, है ना, 6 + 2 less than 5, but 6 + 2 कितना होता है, 8 होता है, 8 लेस देन 5, क्या ये ट्रू है? 8 जो है वो 5 से लेस होता है क्या? नहीं होता है, तो ये क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। एंड ऑब्वियसली करेक्ट है, फॉल्स है मतलब इस इनइक्वालिटी को सेटिस्फाई नहीं करता, ये जो इनइक्वालिटी हमने लिखा हुआ है इसको सेटिस्फाई नहीं करता, तो ऑब्वियसली सेटिस्फाई नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि ये जो है वो सोल्यूशन रीजन के बाहर का पॉइंट है, है ना, ठीक है। इनइक्वालिटी को सिर्फ कौन से पॉइंट सेटिस्फाई करते हैं, जो सोल्यूशन रीजन में प्रेजेंट हो, ठीक है ना। तो या फिर इसको आप इस तरीके से भी समझ सकते हैं कि हमने कहा था कि अगर आप कोई भी पॉइंट लो, ऐसा नेसेसरी नहीं है ओरिजिन ही लेना है या फिर ये वाला लोअर हाफ में ही लेना है, आप अपर हाफ में भी लो। अगर आपने अपर हाफ में ये पॉइंट लिया, मान लो कि अगर आपने ये पॉइंट ना कंसिडर किया होता, है ना, अगर आपने ये पॉइंट ना कंसिडर किया होता, आपने ये पॉइंट कंसिडर किया होता, तो भी आपको यही रीजन मिलता। कैसे मिलता? देखो देखिए P of 6 2 हमने लिया तो इसको क्या कर रहा है, ये सेटिस्फाई नहीं कर रहा है। और हमने क्या कहा था कि जो पॉइंट अगर हम कंसीडर कर रहे हैं, जो पॉइंट हम कंसीडर कर रहे हैं अगर वो इनइक्वालिटी को सेटिस्फाई नहीं करता है तो ऐसा हाफ प्लेन हमारा सॉल्यूशन रीजन होगा जिसमें वो पॉइंट प्रेजेंट ना हो। तो ये पॉइंट कहाँ पे, अपर हाफ प्लेन में है ना, और ये सेटिस्फाई नहीं कर रहा है, तो सॉल्यूशन रीजन क्या होगा, लोअर हाफ प्लेन होगा, ठीक है। तो आप इस तरीके से भी ध्यान में रख सकते हैं, ठीक है। आप ये पॉइंट कंसीडर करो, देखो बताने का मतलब क्या है कि आप ये पॉइंट कंसीडर करो या फिर ये पॉइंट कंसीडर करो या फिर ओरिजिन करो, बात तो एक ही है, ठीक है। सॉल्यूशन रीजन जो है वो आपको सेम ही मिलेगा, ठीक है। ये जो है इसको भी आप यहाँ पे हाईलाइट कर लेना, ठीक है, ऐसे। ये तो आपका ओरिजिन था, ये था आपका -1, ये था आपका 1, ठीक है ना। तो इस तरीके से जो है वो आप इसका ग्राफ बना सकते हैं, लिखेगा सॉल्यूशन। तो चलो जी बढ़ते हैं हमारे अगले एग्जाम्पल की तरफ, that is example number 2, है ना। एग्जाम्पल नंबर 2 में आपको क्या इनइक्वालिटी दिया हुआ है कि 2x plus y कैसा है यहाँ पे ग्रेटर देन इक्वल्स टू 2 है, तो लिखिएगा सॉल्यूशन, ठीक है। Given in equation is, ठीक है ना, क्या दिया हुआ है आपको यहाँ पे 2x plus y greater than equals to 6, इसको हम इक्वेशन नंबर 1 दे देंगे। And to solve this inequality let us assume that, ठीक है, कि 2x plus y ये क्या है, इक्वल है किसके साथ, 6 के साथ। तो 2x plus y is equals to 6 is what, is equation of straight line, है ना। ये क्या है, इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन, जिसके हम लोग क्या करेंगे, कोऑर्डिनेट्स फाइंड करेंगे, उसको ग्राफ के ऊपर ड्रॉ करेंगे फटाक से, ठीक है। तो हम सबको पता है कि कोऑर्डिनेट्स हम कैसे फाइंड करते हैं। तो अगर हमें एक्स कोऑर्डिनेट फाइंड करना है, यहाँ पे आप इस तरीके से लिख सकते हो इसको, ठीक है। एक बॉक्स बना लो, ये हो गया आपका x coordinate x, ये हो गया y, है ना, और ये हो गया पॉइंट A, ये हो गया आपका पॉइंट B, है ना। तो आपको पता है कि अगर x coordinate find करना है तो हमें y को 0 रखना होता है। तो अगर मैं y को यहाँ पे 0 रख दूं तो x का वैल्यू मुझे कितना मिलेगा, y का वैल्यू अगर हमने 0 पुट कर दिया तो 2x plus 0 कितना हो जाएगा, 2x is equals to 6, that is इसी का मतलब क्या हो गया, x is equals to 3, है ना। x का वैल्यू आपको कितना मिल जाएगा, 3। तो जब हमने y का वैल्यू 0 रखा, x का वैल्यू हमें कितना मिल गया, 3 मिल गया। वैसे ही जब हमें y coordinate find करना है तो हमें x का वैल्यू कितना पुट करना है, 0 पुट करना है। तो अगर हम x की जगह पे 0 पुट कर देंगे तो हमें y मिलेगा ना, 0 इंटू 2 कितना हो गया, 0, 0 प्लस y is y। तो यहाँ पे y is equals to आपको क्या मिलेगा, 6 मिलेगा। इसका मतलब क्या है कि जब हमने x की वैल्यू 0 रखी तो y coordinate हमें कुछ कितना मिला, 6 मिला, है ना। तो a के कोऑर्डिनेट्स क्या हो गए, 3, 0 एंड b के कोऑर्डिनेट्स क्या हो गए, 0, 6, ठीक है। और ये जो लाइन है वो क्या करती है, point A and point B को इंटरसेक्ट करती है, ठीक है। तो यहाँ पे लिखो, ठीक है, so therefore A of 3, 0 and B of 0, 6, ठीक है, 0, 6 are the coordinates, ठीक है ना, are the coordinates, ठीक है, are the coordinates of line, ठीक है, are the coordinates of line. किस लाइन के कोऑर्डिनेट्स है ये, twice x plus y is equals to 6, ठीक है ना। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे ना, इस लाइन को ड्रॉ कर लेंगे, ठीक है। इस लाइन को हम क्या करेंगे, ड्रॉ करेंगे। तो ठीक है, इस लाइन को ड्रॉ करेंगे तो ड्रॉ the plane, ठीक है। ये हो जाएगा आपका y axis, ठीक है, और ये क्या होना चाहिए हमारा x axis, है ना। ये क्या हो जाएगा हमारा x axis हो जाएगा, ठीक है, ये हो जाएगा हमारा x axis, ठीक है। तो सबको पता है कि यहाँ पे पॉइंट कितना होगा, 1, ये होगा हमारा 2, ये होना चाहिए हमारा 3, ये हो जाएगा 4, ठीक है, ये क्या होना चाहिए 5, ये हो जाएगा हमारा 6, ठीक है, और ये हो जाएगा हमारा 7। वैसे ही यहाँ पे देखो, ये हो जाएगा 1, ठीक है, ये हो जाएगा 2, ये होना चाहिए हमारा 3, ये होना चाहिए हमारा 4, ये हो जाएगा 5 और ये क्या होना चाहिए 6, ठीक है। वैसे ही नीचे आएगा, ये -1, ये -2, ठीक है, ये -3, है ना, ये क्या हो जाएगा आपका -4, ये कितना होना चाहिए -5। और वैसे ही हमारे LHS में लिखेंगे -1 -2, ठीक है, ये हो जाएगा हमारा -3, ये होना चाहिए -4 और ये क्या हो जाएगा -5। इसे हम कहते हैं एक्स एक्सिस, जो हम सबको बहुत अच्छे से पता है। ये होता है हमारा वाई एक्सिस, नीचे हम लोग वाई डैश लिखते हैं और ये क्या लिखते हैं हम लोग एक्स डैश, ठीक है ना। अब यहाँ पे देखो, ठीक है, ये जो पॉइंट है, ये जो लाइन है, ये क्या कर रही है, दो पॉइंट्स में इंटरसेक्ट कर रही है, ए एंड बी। ए के कोऑर्डिनेट्स क्या है 3, 0, तो 3, 0 में एक्स कोऑर्डिनेट 3 है, वाई कोऑर्डिनेट 0 है। तो भाई साहब वाई कोऑर्डिनेट 0 कहाँ पे होता है, y coordinate 0 कहाँ पे होता है, ऑन the x axis होता है। तो ये पॉइंट आपको कहाँ मिलेगा, यहाँ पे मिलेगा, है ना, एक्स एक्सिस के ऊपर मिलेगा। और इसका जो कोऑर्डिनेट है वो क्या हो जाएगा, 3, 0, है ना, क्या हो जाएगा, 3, 0, ठीक है। और इस पॉइंट को हम नाम दे देंगे पॉइंट ए, है ना, इसको हम क्या करेंगे, पॉइंट ए नाम दे देंगे, ठीक है। वैसे ही पॉइंट बी जो है वो 0, 6, यहाँ पे देखो x coordinate 0 है, y coordinate 6 है, तो ये x coordinate 0 कहाँ पे होता है, ऑन the Y axis. तो अगर आप इसको देखेंगे कोऑर्डिनेट सिस्टम में तो ये पॉइंट जो है आपको यहाँ पे मिलेगा, है ना, ये पॉइंट जो है वो आपको कहाँ मिलेगा, यहाँ पे मिलेगा, ठीक है, क्वाड्रेंट्स में, है ना। और इसका जो पॉइंट है, कोऑर्डिनेट है, वो क्या हो जाएगा, 0, 6, और इस पॉइंट को आप नाम दे देंगे पॉइंट बी, है ना, इसको हम क्या दे देंगे, पॉइंट बी नाम दे देंगे। अब यहाँ पे देखो, ठीक है, अब इस पॉइंट को इस पॉइंट से ड्रॉ करने वाली लाइन हमें बनानी है, है ना, तो हम इस तरीके से बनाएंगे। अब देखो लाइन डॉटेड बनाएंगे या फिर डार्क बनाएंगे, यहाँ पे इनइक्वालिटी क्या है, ग्रेटर देन इक्वल्स टू है, तो यहाँ पे हमें लाइन क्या बनानी है, डार्क। क्यों? क्योंकि उस लाइन के ऊपर के जो पॉइंट्स है वो सॉल्यूशन रीजन में इंक्लूडेड होते हैं। तो इस तरीके से आप यहां से डार्क लाइन बना लेना ऐसी, ठीक है ना, यहां से आप क्या करना है, ऐसी एक डार्क लाइन बना लेना, ठीक है। इसको हम लोग चाहे तो ऐसे डार्क भी कर सकते हैं, और ठीक है, तो ये हो गई हमारी लाइन, ठीक है। और इस लाइन का इक्वेशन क्या है भाई साहब, 2x, है ना, इस लाइन का इक्वेशन क्या है, 2x plus y is equals to 6, है ना, 2x plus y is equals to 6, ठीक है। अब देखो ये लाइन हमने निकाल दी। अब इस लाइन ने क्या किया, इस प्लेन को दो हाफ में डिवाइड कर दिया, है ना, दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, and each part is called as a half plane, है ना। तो ये जो होगा हमारा अपर हाफ प्लेन होगा, ये क्या होगा हमारा लोअर हाफ प्लेन होगा, है ना। अब हमें ये डिसाइड करना है कि हमारा जो सॉल्यूशन रीजन है वो अपर हाफ प्लेन में या फिर लोअर हाफ प्लेन में, है ना, अपर हाफ प्लेन में या फिर लोअर हाफ प्लेन में, ठीक है। तो आप कोई भी पॉइंट कंसिडर करो, इस पॉइंट प्लेन का पॉइंट कंसिडर करो या फिर इस प्लेन का पॉइंट कंसिडर करो, लेकिन बात ध्यान में रखनी है कि लाइन के ऊपर के पॉइंट्स नहीं लेने, है ना, लाइन के ऊपर के पॉइंट्स हमें नहीं लेने। एक तो आप ओरिजिन लो, ओरिजिन भी आप यहाँ पे ले सकते हो, या तो फिर आप इस प्लेन में का कोई पॉइंट लो या फिर इस प्लेन में का पॉइंट लो, ठीक है। अगर मान लो अभी हमने फिर से ओरिजिन ले लिया, है ना, अगर हमने यहाँ पे क्या किया, ओरिजिन ले लिया, तो ठीक है, कंसिडर, ठीक है, यहाँ पे मैं नोट कर रहा हूं, कंसिडर, ठीक है, इधर ही लिख रहे हैं हम लोग, ठीक है, कंसिडर, ठीक है, consider point origin 0 0 to decide solution set, है ना, टू डिसाइड सॉल्यूशन रीजन, ठीक है, सॉल्यूशन रीजन, सॉल्यूशन रीजन को ही आप, ठीक है, फिजिबल रीजन भी कह सकते हो ना, सॉल्यूशन रीजन को ही आप फिजिबल रीजन भी आप कह सकते हो, ठीक है। So to consider the point 0, ठीक है, origin 0, 0 to decide the solution region, ठीक है। तो यहां पे देखो x का वैल्यू कितना हो गया 0, y का वैल्यू कितना हो गया 0, इसमें पुट करो आप, अगर इस इनइक्वालिटी में आप पुट करोगे x का वैल्यू 0 और y का वैल्यू 0, तो इक्वेशन नंबर 1 आपको क्या मिलेगा, 2 into 0 plus 0 is greater than equals to 6। इसी का मतलब क्या हो गया, 0 is greater than equals to 6। क्या ये पॉसिबल है? 0 जो है वो 6 से बड़ा है, हो सकता है, या फिर उसके इक्वल हो सकता है क्या? नहीं हो सकता है। मतलब ये जो स्टेटमेंट हमने लिखा हुआ ये क्या है, फॉल्स है, है ना, ये क्या है हमारा, फॉल्स है। और अगर ये फॉल्स है इसका मतलब क्या है कि जो पॉइंट हमने लिया हुआ है वो क्या कर रहा है, इस इनइक्वालिटी को सेटिस्फाई नहीं कर रहा है। और अगर सेटिस्फाई नहीं कर रहा है इसका मतलब क्या है कि जिस प्लेन में वो पॉइंट प्रेजेंट है, है ना, उसको छोड़ के अदर वाला प्लेन जो है हमारा सॉल्यूशन रीजन होगा। बात आपको आ रही है समझ में? अगर पॉइंट जो है इनइक्वालिटी को सेटिस्फाई नहीं करता है तो ऐसा हाफ प्लेन, यहाँ पे दो हाफ प्लेन है, एक upper half plane and lower half plane, ये किस कहाँ पे प्रेजेंट है, ओरिजिन लोअर हाफ प्लेन में प्रेजेंट है। तो अगर ये कोई भी पॉइंट इस इनइक्वालिटी को सेटिस्फाई नहीं करता है तो ऐसा हाफ प्लेन हमारा सॉल्यूशन होता है जिसमें वो पॉइंट प्रेजेंट ना हो, है ना। तो किसमें ये प्रेजेंट नहीं है, अपर हाफ प्लेन में प्रेजेंट नहीं है, किसमें प्रेजेंट है, लोअर हाफ प्लेन में प्रेजेंट है। तो ये हमारा सॉल्यूशन रीजन नहीं होगा। तो सॉल्यूशन रीजन क्या होगा हमारा, अपर हाफ प्लेन। तो इसको हम लोग क्या करेंगे, ऐसे हाईलाइट कर लेंगे, ठीक है ना। इसको हम क्या करेंगे, ऐसे हाईलाइट कर लेंगे या फिर शेडेड पोर्शन बना लेंगे, ठीक है। तो ये हो गया हमारा सॉल्यूशन रीजन, और you can see it as a feasible region. इसको आप सॉल्यूशन रीजन भी कह सकते हो या फिर इसको आप क्या कह सकते हो, फिजिबल रीजन भी कह सकते हो, ठीक है। तो ये हमने कैसे डिसाइड किया, बाय यूजिंग the point, है ना। अब इसके पहले वाले क्वेश्चन में हमने किसी प्लेन का पॉइंट कंसीडर किया था, अभी हमने क्या किया, ओरिजिन कंसीडर किया। तो ऐसे डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चंस में हम लोग डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट लेंगे। अब कोई एक क्वेश्चन ऐसा भी लेंगे जिसमें हम लोग पॉइंट की लाइन के ऊपर का पॉइंट कंसीडर करके देखेंगे कि क्या होता है, क्योंकि मैं आपसे बार बार कह रहा हूं कि लाइन के ऊपर का पॉइंट हमें कंसिडर नहीं करना है। अभी क्यों नहीं करना है, किसी एक एग्जाम्पल में मैं आपको बताऊंगा, ठीक है ना। तो ये जो पोर्शन आपने लिखा हुआ है, शेडेड किया हुआ है, this is the what, ठीक है, this is feasible region, ठीक है ना, फिजिबल रीजन, या फिर इसी को आप सॉल्यूशन रीजन भी कह सकते हो, ठीक है। इसको आप थोड़ा सा यहाँ पे फिर से ये कर लेना, जैसे ये पॉइंट जो है हमारा 6 था, ठीक है, यहाँ पे ये हो गया है, ठीक है, ये एक्स एक्सिस है आपका, ठीक है, ये 0.4 है, ये आपका पॉइंट जो है 5 है, ये 6 है, और ये क्या है आपका 7 है, ठीक है ना। तो इस तरीके से जो है आप सॉल्यूशन जो है, ग्राफिकल सॉल्यूशन जो है किसी भी इनइक्वालिटी का निकाल सकते हो, ठीक है। ड्रॉ कीजिएगा। तो चलिए बच्चों बढ़ते हैं हमारे अगले एग्जाम्पल की तरफ, that is example number 3, ठीक है ना। और एग्जाम्पल नंबर 3 में आपको इनइक्वालिटी दिया हुआ है 4x plus 4y, ठीक है, लेस देन इक्वल्स टू 12, है ना। किस टाइप का इनइक्वालिटी है, सॉरी 3x plus 4y है, ठीक है, सॉरी क्या है, 3x plus 4y less than equals to 12, ठीक है ना। तो इस इनइक्वालिटी का हमें ग्राफिकल सोल्यूशन निकालना है, ठीक है ना। तो देखो हम कैसे निकालेंगे, लिखिएगा सोल्यूशन, ठीक है, सोल्यूशन लिखिएगा, ठीक है, गिवन।
Given in equation, ठीक है, गिवन इन इक्वेशन is, ठीक है, क्या दिया हुआ है हमें यहाँ पे 3x plus 4y less और इक्वल्स टू 12, है ना, 3x plus 4y less और equals to 12 and corresponding to this, ठीक है, करस्पॉन्डिंग, ठीक है, करस्पॉन्डिंग, ठीक है, करस्पॉन्डिंग लाइन is, ठीक है, corresponding line is, so 3x plus 4y is less than equals to 12, ये इनइक्वालिटी है। सो इसके करस्पॉन्डिंग लाइन जो इसका इक्वेशन क्या हो जाएगा, 3x plus 4y, ठीक है, is equals to 12, है ना, 3x plus 4y is equals to 12। तो हमें 3x plus 4y is equals to 12 is equation of the straight line, है ना, ये क्या है, किसका इक्वेशन है, equation of the straight line है। तो ऑब्वियसली हम क्या करेंगे, इसके पॉइंट्स निकालेंगे, ठीक है, इसके जो दो कोऑर्डिनेट्स होते हैं हम निकालेंगे और उसको हम ग्राफ के ऊपर ड्रॉ करेंगे, ठीक है। तो बहुत सिंपल सी प्रोसेस है। ऑन the line, ठीक है, on the line 3x plus 4y, ठीक है, 3x plus 4y is equals to 12, ठीक है, is equals to 12। अगर हमें a and b के कोऑर्डिनेट्स निकालने हैं, ठीक है ना, हम दो पॉइंट्स कंसिडर करेंगे। ये जो लाइन आपको दिख रही है 3x plus 4y is equals to 12, इसके दो कोऑर्डिनेट्स होते हैं, it is a line which passes through the two points, है ना। 3x plus 4y is equals to 12 is a equation of line, ये इस टाइप की लाइन का इक्वेशन है जो क्या होता है, दो पॉइंट से पास होती है, तो वो दो पॉइंट्स जो है, दो कोऑर्डिनेट जो हम लोग यहाँ पे निकालेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, 3x plus 4y is equals to 12, ठीक है, इसके हम दो पॉइंट्स निकालेंगे, एक को नाम दे दो आप ए, एक को नाम दे दो आप बी, है ना, एक को हमने ए नाम दे दिया, एक को हमने बी नाम दे दिया, ठीक है। और यहाँ पे इस तरीके से हम क्या करेंगे, इसके कोऑर्डिनेट्स बना लेंगे, ठीक है। तो ये हो गया हमारा x, ठीक है ना, और ये हो गया हमारा y, ठीक है। तो ये पॉइंट A है और ये पॉइंट B है। तो हमें पता है कि अगर हमें y coordinate find करना है, है ना, अगर हमें y coordinate find करना है तो हम क्या पुट करते हैं, x को 0 पुट करते हैं, और अगर हमें x coordinate find करना है तो हम क्या करते हैं, y को 0 पुट करते हैं। तो अगर मान लो मैंने यहाँ पे y is equals to 0 put कर दिया, है ना, अगर मान लो हमने यहाँ पे y is equals to 0 put कर दिया, तो ये जो इक्वेशन है वो आपका कैसे हो जाएगा, ठीक है, कैसे हो जाएगा, it will implies, ठीक है, यहाँ पे देखो हम x, ठीक है, y की जगह पे 0 पुट करने वाले हैं, तो 0 इंटू 4 जो है वो 0 हो जाएगा, एंड 0 प्लस 3x कितना हो जाएगा, 3x। तो आपको क्या मिलेगा LHS में 3x is equals to 12, है ना, क्या मिलेगा, 3x is equals to 12। इसी को आप क्या लिख सकते हो, x is equals to 12 by 3, इसी का मतलब क्या हो जाएगा, x is equals to 4, है ना, 4 3 सा कितना होता है, 12 होता है। तो जब हमने y की वैल्यू 0 रखी, है ना, जब हमने y coordinate को 0 रखा तो मुझे x coordinate कितना मिला, 4 मिला, है ना। जब हमने y coordinate 0 रखा तो हमें x coordinate कितना मिला, 4 मिला। वैसे ही अगर हमें y coordinate find करना है तो हम क्या करेंगे, किसको 0 करेंगे, x को 0 कर देंगे, है ना। अगर हमें y coordinate find करना है तो हम क्या करेंगे, x को 0 कर देंगे। तो अगर हम यहाँ पे x को 0 पुट कर देते हैं, है ना। अगर हम यहाँ पे x को 0 पुट कर देते हैं तो देखो क्या हो जाएगा, 0 इंटू 3 कितना हो जाएगा, ये 0 हो जाएगा और 0 प्लस 4y, है ना, x की जगह पे हम 0 पुट कर रहे हैं ना, तो 0 इंटू 3 कितना हो जाएगा 0, और 0 प्लस 4y कितना होना चाहिए 4y, and 4y is equals to 12। तो आपको यहाँ पे क्या मिलेगा 4y is equals to 12, और इसी को आप क्या लिख सकते हो, ठीक है, 4y is equals to 12, इसी का मतलब क्या हो जाएगा y is equals to 12 by 4 and y is equals to 12 by 4 अगर हमने लिया तो y का वैल्यू हमें यहाँ पे कितना मिलना चाहिए 3, that is 4 3 ज़ा 12, कितना होता है 4 3 ज़ा 12, ठीक है। सो y is equals to हमें कितना मिल जाएगा 3 मिल जाएगा, ठीक है। तो जब मैंने x की वैल्यू 0 रखी तो मुझे y coordinate जो था, जब मैंने x coordinate को 0 किया तो y coordinate हमें कितना मिला यहाँ पे 3 मिला, है ना। तो जो पॉइंट्स थे वो पॉइंट्स कौन से मिलेंगे, a के जो कोऑर्डिनेट्स है वो क्या है 4 0, b के जो कोऑर्डिनेट्स है वो क्या है 0 3, ठीक है। सो देयरफॉर, ठीक है, देयरफॉर, ठीक है, देयरफॉर a comma, ठीक है, a 4 0, ठीक है, एंड b 4 0, ठीक है, b 4 0 sorry b 0 3, ठीक है, 0 3 are the points, ठीक है, are the points, ठीक है, are the points of line, ठीक है, are the points of line, और you can say, ठीक है, ये जो लाइन है इस पॉइंट में इंटरसेक्ट करती है, इस पॉइंट से पासिंग थ्रू होती है, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखो are the points on the line of the line, ठीक है। सो देयरफॉर सबसे पहले अभी हम क्या करेंगे, इस लाइन को, इस ग्राफ को हम लोग ड्रॉ करेंगे, ठीक है ना, ठीक है। Then in points को हम लोग पहले ग्राफ के ऊपर ड्रॉ कर लेंगे, ठीक है, प्लॉट, ठीक है, प्लॉट the points, ठीक है, plot the points A and B, A and B on the graph, plots the point, ठीक है, plot the points A and B on the graph, ठीक है, on the graph and draw a line, ठीक है, draw a line joining them, ठीक है, draw a line joining, ठीक है, draw a line joining them, ठीक है। तो अभी हम क्या करेंगे सबसे पहले, ठीक है, ग्राफ के ऊपर हम क्या करेंगे, ये पॉइंट्स को ड्रॉ करेंगे, ठीक है, और ये पॉइंट्स को ड्रॉ करने के बाद, ठीक है, प्लॉट करने के बाद इन दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन करने वाली हम लोग लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब देखो, ठीक है, जब हमने इसके पहले कुछ क्वेश्चंस पढ़े थे और इंट्रोडक्शन में आपको मैंने एक बात बताई थी कि लाइन जो है हमें दो तरीके से ड्रॉ करनी है भाई साहब। कितने तरीके से ड्रॉ करनी है, दो तरीके से। एक तो हम लोग क्या करेंगे, डार्क लाइन ज्वाइन करेंगे, और दूसरा हम लोग क्या बनाएंगे, डॉटेड लाइन बनाएंगे। तो डार्क लाइन कब बनानी है और डॉटेड लाइन कब बनानी है मैंने आपको बार बार बता के रखा हुआ है, है ना। तो अगर इनइक्वालिटी जो है वो स्लैक इनइक्वालिटी होती है, स्लैक मतलब क्या, जिसमें लेस और इक्वल्स टू या फिर, ठीक है, लेस देन इक्वल्स टू और ग्रेटर देन इक्वल्स टू वाला सिंबल आता है, उसे हम क्या कहते हैं, स्लैक इनइक्वालिटी कहते हैं। तो जब भी स्लैक इनइक्वालिटी आएगी, है ना, आपका जो linear इक्वेशन है वो स्लैक इनइक्वालिटी में होगा, तो आपको लाइन जो है वो डार्क ड्रॉ करनी है। क्या करनी है, डार्क ड्रॉ करनी है। क्यों? क्योंकि इस केस में, इस इनइक्वालिटी के केस में, किसमें, लेस देन इक्वल्स टू और ग्रेटर देन इक्वल्स टू के केस में लाइन के ऊपर के जो पॉइंट्स होते हैं वो सॉल्यूशन रीजन में इंक्लूडेड होते हैं, है ना। किसमें इंक्लूडेड होते हैं, सॉल्यूशन रीजन में इंक्लूडेड होते हैं। इसलिए लाइन जो हम लोग कैसे ड्रॉ करते हैं, डार्क ड्रॉ करते हैं, ठीक है।
और जिसमें स्ट्रिक्ट इनइक्वालिटी है उसमें लाइन हमें डॉटेड बनानी होती है। क्यों डॉटेड बनानी होती है? क्योंकि उस केस में जो लाइन के ऊपर पॉइंट्स है वो सॉल्यूशन रीजन में या फिर फिजिबल रीजन में इंक्लूडेड नहीं होते हैं, और इंक्लूडेड नहीं होने की वजह से हम वहां पे क्या करते हैं, डार्क लाइन, ठीक है, डॉटेड लाइन रिप्रेजेंट करते हैं। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? ठीक है, तो यहाँ पे देखो इनइक्वालिटी किस टाइप की है, इसको आप चाहे तो ऐसे इक्वेशन नंबर 1 दे देना, ठीक है, इस इनइक्वालिटी को हम इक्वेशन नंबर 1 दे देंगे। तो यहाँ पे देखो ये जो इनइक्वालिटी आपको दिख रहा है वो किस प्रकार का है, लेस देन इक्वल्स टू वाला इनइक्वालिटी है, है ना। किस टाइप का इनइक्वालिटी है, लेस देन इक्वल्स टू वाला इनइक्वालिटी है, that is slack inequality है। और जब स्लैक इनइक्वालिटी आएगा तो इन दो पॉइंट्स को ज्वाइन करने वाली जो हम लाइन बनाएंगे वो कैसे बनाएंगे, डार्क बनाएंगे, है ना, कैसे बनाएंगे, डार्क बनाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप पहले तो, ठीक है, कोऑर्डिनेट सिस्टम बना लो, ठीक है। ये मान लो कि हमारा हो गया ये y axis, ठीक है, ये हो गया हमारा x axis, ठीक है, ये हो गया हमारा x axis, इसे हम कहेंगे x, ठीक है ना, इसे हम कहेंगे y, ये होता है y dash, ठीक है, ये होता है हमारा x dash जो हम सबको बहुत अच्छे से पता है, ये होता है ओरिजिन, ठीक है। तो यहाँ पे देखो कुछ पॉइंट्स हम लेंगे, मान लो जैसे हमने 1 ले लिया, ठीक है, आप 2, ठीक है, यहाँ पे आ जाएगा 3, यहाँ पे आ जाएगा 4, ठीक है, यहाँ पे आना चाहिए 5। आप प्रॉपरली स्केल का यूज करके पॉइंट्स बनाएंगे, ठीक है ना, ग्राफ के ऊपर। This is -1, ठीक है ना, ये क्या है आपका -1, ठीक है, ये है आपका -2, ठीक है, ये है आपका -3, ये है आपका -4, ठीक है, और ये है आपका -5, ठीक है। अगर आप बरोबर प्रॉपर स्केल का यूज करके ग्राफ बनाएंगे तो आपका ग्राफ जो है दिखने में बहुत अच्छा बनेगा, ठीक है। और ये मान लो आपका हो गया 1, ठीक है, y axis के ऊपर ये 2, ठीक है, ये हो जाएगा 3, ये हो जाएगा आपका 4, और ये क्या होना चाहिए आपका 5, ठीक है। वैसे ही, ठीक है ना, वैसे ही इधर हो जाएगा -1, ये आ जाएगा -2, ठीक है, ये आ जाएगा -3, ये आ जाएगा आपका -4, ठीक है। अब देखो, ठीक है, ये जो पॉइंट्स है, पॉइंट्स ए क्या है 4 0, और यहाँ पे देखो 4 0 में y coordinate जो है वो 0 है, है ना, 4 0 में आपका y coordinate जो है वो 0 है, और y coordinate 0 कहाँ पे होता है भाई साहब, ऑन the x axis, है ना। y coordinate जो है वो 0 कहाँ पे होता है, ऑन the x axis होता है, और x coordinate कितना है 4, तो x axis के ऊपर x coordinate आपको कहाँ पे दिख रहा है, यहाँ पे दिख रहा है, तो ये हो जाएगा हमारा पॉइंट A, है ना, ये क्या हो जाएगा हमारा पॉइंट A, इसको हम नाम दे देंगे पॉइंट A, और इसके जो कोऑर्डिनेट्स है वो क्या है, इसके जो कोऑर्डिनेट्स है वो क्या है 4, 0, है ना, क्या है 4, 0, ठीक है। तो एक पॉइंट हमारा हो गया, ठीक है। दूसरा पॉइंट क्या कह रहा है, पॉइंट बी, 0 3, है ना। यहाँ पे देखो x coordinate 0 है और y coordinate कितना है, 3 है। तो x coordinate जो है 0 कहाँ पे होता है, ऑन the y axis होता है, और y axis के ऊपर आपको 3 कहाँ पे दिख रहा है y coordinate, यहाँ पे। तो ये हो जाएगा हमारा पॉइंट, है ना, ये क्या हो जाएगा हमारा पॉइंट हो जाएगा। और इसको हम नाम दे देंगे भाई साहब b, है ना, इसको हम क्या नाम दे देंगे, b नाम दे देंगे। और इसके जो कोऑर्डिनेट्स है वो क्या है, ठीक है, इसके जो कोऑर्डिनेट्स है वो क्या है हमारे 0 3, है ना, कोऑर्डिनेट जो है वो क्या है 0 3 है। अब इन दो पॉइंट्स को ज्वाइन करने वाली हमें एक लाइन बनानी है, है ना। हम क्या करेंगे, इन दो पॉइंट्स को ज्वाइन करने वाली एक लाइन ड्रॉ कर देंगे यहाँ पे। और लाइन हमें कैसे बनानी है, थिक बनानी है, डार्क बनानी है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है, लेस और इक्वल्स टू का वाला इनइक्वालिटी है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लाइन जो है वो डार्क बनाएंगे, ठीक है ना, थिक बनाएंगे या फिर डार्क बनाएंगे। This is just a way of representation, okay. ये क्या है हमारा एक रिप्रेजेंट करने का वे है, ठीक है ना, जो हमने ढूंढ के निकाला हुआ है, ठीक है, ठीक है ना। इस तरीके से आप लाइन ड्रॉ कर देंगे यहाँ पे एक, ठीक है। आप बरोबर प्रॉपर स्केल का यूज करके बनाइएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखो ये लाइन हमें मिल गई, ठीक है। इस लाइन के जो कोऑर्डिनेट्स है वो क्या है, ठीक है, इस लाइन के जो कोऑर्डिनेट्स है वो क्या है 0 4, ठीक है। इस लाइन के जो कोऑर्डिनेट्स है वो क्या है हमारे 4 0, ठीक है, 4 0 एंड 0 3, है ना, 4 0 एंड 0 3, ठीक है। Then यहाँ पे देखो अब ये जो लाइन है, इस लाइन ने क्या किया, इस प्लेन को दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। आप देख सकते हो कि ये जो लाइन हमने ग्राफ के ऊपर बनाई है, इस लाइन ने क्या किया हुआ है, इस प्लेन को दो पार्ट्स में डिवाइड कर रखा है। और ईच पार्ट को हम क्या कहते हैं, half plane. Again I am repeating again and again, जो ठीक है कॉन्सेप्ट से मैं आपको बार बार बताते चल रहा हूं क्योंकि आपके दिमाग से उड़े ना, है ना। अगर ये लाइन, ठीक है, इस प्लेन को डिवाइड करती है तो ये जो दो पार्ट्स आपको दिख रहे हैं इसमें से ईच पार्ट को कहा जाता है हाफ प्लेन, है ना, क्या कहा जाता है, हाफ प्लेन। और मैंने आपको आगे बताया था कि अगर हॉरिजॉन्टली हम लोग डिवाइड करते हैं तो अपर हाफ प्लेन और लोअर हाफ प्लेन आप बोल सकते हो, अगर वर्टिकली डिवाइड करते हैं तो राइट हाफ प्लेन या फिर लेफ्ट हाफ प्लेन आप बोल सकते हो, ठीक है ना। अब यहाँ पे आप it is not exactly horizontal but similar to the horizontal है, तो वर्टिकल तो नहीं है ना, वर्टिकल नहीं है मतलब क्या होना चाहिए, सिमिलर टू the horizontal. तो ये जो ऊपर वाला प्लेन है इसको हम अपर हाफ प्लेन कहेंगे और इसको हम लोग कहेंगे लोअर हाफ प्लेन, ठीक है। अब इसने क्या किया, इस लाइन ने इस प्लेन को दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। अब हमारे पास ये क्वेश्चन है कि हमारा सॉल्यूशन रीजन क्या होगा, ये होगा या फिर ये होगा। जैसे कि इसके पहले वाले क्वेश्चंस में हमने देखा था, क्या देखा है कि कहीं भी किसी भी प्लेन में का, एक तो आप ऊपर वाले प्लेन में का या तो फिर आप नीचे वाले प्लेन में का कोई भी पॉइंट लो, आप ओरिजिन भी ले सकते हो, जनरली लोग ओरिजिन लेते हैं, है ना, बट हमने एक दो क्वेश्चन में ओरिजिन लिया हुआ है, अदरवाइज हमने डिफरेंट पॉइंट्स ही कंसिडर किए हुए हैं। तो सिर्फ ओरिजिन ही लेना ऐसा कोई नेसेसरी नहीं है, आप इन दोनों प्लेन में से कोई भी पॉइंट ले सकते हो। जो पॉइंट क्या करेगा, इस, ठीक है, जो पॉइंट इस इनइक्वालिटी को सेटिस्फाई करेगा वो जो पॉइंट है वो अगर उस जिस रीजन में है, जिस हाफ प्लेन में है, वो हाफ प्लेन हमारा सॉल्यूशन रीजन होगा, ठीक है ना। अब यहाँ पे देखो, मान लो जैसे मैं यहाँ पे ये पॉइंट कंसीडर कर रहा हूँ, ठीक है, मैंने यहाँ पे मान लो कि ये पॉइंट कंसीडर किया। अब ये पॉइंट के जो कोऑर्डिनेट्स है, ठीक है, ये जो पॉइंट आपको दिख रहा है इसके कोऑर्डिनेट्स बन जाएंगे हमारे 2 1, है ना, 2, 1, एक्स एक्सिस के ऊपर कोऑर्डिनेट 2 है, वाई एक्सिस के ऊपर 1 है। और ये जो पॉइंट है इसको मैं नाम दे देता हूँ यहाँ पे P, है ना, इसको हमने नाम दे दिया P। अब हम सबसे पहले क्या चेक करेंगे कि ये जो पॉइंट हमने कंसीडर किया हुआ है क्या ये इस इनइक्वालिटी को सेटिस्फाई करता है, ठीक है। तो लिखिएगा नाउ, ठीक है, now to decide solution region, solution region को ही आप फिजिबल रीजन भी कह सकते हो, ठीक है। Now to decide solution region, ठीक है, ठीक है, ठीक है, कंसीडर पॉइंट, ठीक है, कंसीडर the point, कौन सा पॉइंट हम कंसीडर करने वाले हैं, P 2 1, है ना, P of 2 1, ठीक है। तो यहाँ पे देखो x की वैल्यू यहाँ पे x coordinate कितना है 2 है, y coordinate कितना है 1 है, इसमें आप पुट कर दो, ठीक है। तो अगर इसमें हम पुट कर देंगे तो आपका जो इनइक्वालिटी 1 है वो कैसे मिलेगा आपको, ठीक है। x की जगह पे हमें 2 पुट करना है, y की जगह पे हमें 1 पुट करना है, तो 2 इंटू 3 जो है वो हमारा 6 हो जाएगा, प्लस y की जगह पे अगर हम 1 पुट करेंगे सो 1 इंटू 4 कितना हो जाएगा, 4 हो जाएगा। और यहाँ पे क्या मिलेगा आपको, लेस और इक्वल्स टू 12। LHS को अगर आप सॉल्व करेंगे तो 6 प्लस 4 आपको क्या मिलेगा, 10 मिलेगा, and 10 is less than equals to 12 which is true, है ना, ये क्या है, ट्रू है। 10 जो है वो 12 से लेस होता है तो ये क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा, ठीक है। और अगर ये ट्रू है इसका मतलब क्या है, ठीक है, इसका मतलब क्या है कि जो पॉइंट हमने कंसीडर किया हुआ है, ठीक है, जो पॉइंट हमने कंसीडर किया हुआ है क्या कर रहा है, इस इनइक्वालिटी को सेटिस्फाई कर रहा है। आ रही है बात समझ में? जो पॉइंट हमने कंसीडर किया हुआ है, देखो दो हाफ प्लेन से, ये अपर हाफ प्लेन हमने इसको बोला, इसको हमने लोअर हाफ प्लेन बोला हुआ है, ठीक है। और ये पॉइंट कहाँ पे प्रेजेंट है, लोअर हाफ प्लेन में प्रेजेंट है, और ये पॉइंट क्या कर रहा है, इस इनइक्वालिटी को सेटिस्फाई कर रहा है। और अगर इस इनइक्वालिटी को सेटिस्फाई कर रहा है इसका मतलब क्या है कि जिस प्लेन में, जिस हाफ प्लेन में ये पॉइंट प्रेजेंट है, ये हमारा क्या हो गया, फिजिबल रीजन हो गया या फिर सॉल्यूशन रीजन हो गया। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? मैंने आपसे क्या कहा था कि जिस पॉइंट में, जो पॉइंट अगर हम कोई पॉइंट कंसीडर कर रहे हैं और अगर वो इनइक्वालिटी को सेटिस्फाई कर रहा है तो जिस प्लेन में वो पॉइंट हमारा प्रेजेंट है वो पॉइंट क्या होता है, हमारा फिजिबल रीजन होता है। तो ये पॉइंट हमने कंसीडर किया, ये कहाँ पे प्रेजेंट है, लोअर हाफ प्लेन में प्रेजेंट है, तो ये प्लेन जो है लोअर हाफ प्लेन हमारा क्या हो जाएगा, सॉल्यूशन रीजन हो जाएगा। तो इसको हम लोग क्या करेंगे, ऐसे डार्क कर लेंगे, शेडेड बना देंगे, ठीक है। इस पोर्शन को, लोअर हाफ प्लेन को हम क्या करेंगे, ऐसे शेडेड पोर्शन बना देंगे, ठीक है। ये जो पोर्शन आपको दिख रहा है इसको हम क्या करेंगे, ऐसे शेडेड पोर्शन बना देंगे, ठीक है ना, जहां तक भी हमने लाइन ड्रॉ की है वहां तक, ठीक है।
तो भाई साहब ये हो गया हमारा सॉल्यूशन रीजन या फिर फिजिबल रीजन। एक और नोटेबल चीज यहाँ पे ये है कि इस फिजिबल रीजन में जितने भी पॉइंट्स होंगे, है ना, इस फिजिबल रीजन में जितने भी पॉइंट्स होंगे वो सारे के सारे पॉइंट्स क्या करेंगे, इस इनइक्वालिटी को सेटिस्फाई करेंगे, है ना। सारे के सारे पॉइंट्स क्या करेंगे, इस इनइक्वालिटी को सेटिस्फाई करेंगे। और अगर इस फिजिबल रीजन के बाहर का आप कोई पॉइंट लेते हो, मान लो जैसे अगर आपने अपर हाफ प्लेन का पॉइंट लिया होगा तो उसके लिए जो इनइक्वालिटी है, इसके जो पॉइंट है, इस अपर हाफ प्लेन के जो पॉइंट है इस इनइक्वालिटी को सेटिस्फाई नहीं करेंगे, है ना। क्यों नहीं करेंगे? क्योंकि अगर सेटिस्फाई करते तो हमारा अपर हाफ प्लेन सॉल्यूशन होता, हमारा सॉल्यूशन रीजन क्या है, लोअर हाफ प्लेन है, तो इसमें जितने भी पॉइंट्स होंगे वो इस इनइक्वालिटी को सेटिस्फाई करेंगे। लेकिन अगर इस हाफ प्लेन के, लोअर हाफ प्लेन के बाहर के अगर हम पॉइंट्स लेते हैं तो वो इस इनइक्वालिटी को सेटिस्फाई नहीं करेंगे। इसके पहले वाले क्वेश्चंस में हमने उसको डिटेल में देखा था, ठीक है। तो ये हो गया आपका सॉल्यूशन रीजन या फिर फिजिकल रीजन। इसको आप फिर से इस तरीके से बना लेना, ठीक है। मैं आपको यहाँ पे फिर से बना दे रहा हूँ। ये -2 है, ये आपका -1 हो गया, ये 0 हो गया, ठीक है ना। ये कितना था आपका -1, ये था हमारा -2, ये हमारा माइनस, ठीक है, ये हो गया 1, ठीक है, ये हो गया 2, ये हो गया हमारा 3, ठीक है, और ये क्या है हमारा 4, ठीक है, और ये क्या था हमारा 5, ठीक है। Then यहाँ पे, ठीक है, ये जो पॉइंट था ये हमारा पॉइंट बी था, ठीक है, पॉइंट ए था। ये जो पॉइंट है हमारा क्या है, ये पॉइंट ए है, है ना। तो यहाँ पे हमने क्या किया था, ठीक है, यहाँ पे हमने क्या किया था, एक डॉटेड लाइन बना दी थी, है ना। यहाँ पे हमने क्या बनाया हुआ है, एक डॉटेड लाइन बना दी हुई है, ठीक है। और ये क्या है, पॉइंट आपका P है, this is point P, ठीक है ना। ये क्या है, पॉइंट P है, और ये क्या है आपका पॉइंट के कोऑर्डिनेट, that is 2 1, है ना। तो इस तरीके से आप फिर से इसको ले कर सकते हो, ठीक है। ये अगेन आपका पॉइंट B था, ठीक है, और यहाँ पे, ठीक है, आपको क्लियरली समझ में आया इसलिए मैं फिर से आपको यहाँ पे ड्रॉ कर रहा हूँ। ये आपका 1 है और ये क्या था आपका 2 है। अब आप क्लियरली देख सकते हो कि आपका जो फिजिबल रीजन है या फिर सॉल्यूशन रीजन वो क्या है, लोअर हाफ प्लेन है, ठीक है ना। तो इसको आप ऐसे नोट कर लेना, ठीक है। ये जो प्लेन आपको दिख रहा है, ठीक है, है ना, ये जो हमने शेडेड पोर्शन किया हुआ है ये क्या है हमारा फिजिबल, ठीक है, फिजिबल रीजन, ठीक है। ये क्या है हमारा फिजिबल रीजन, या फिर इसी को आप क्या कह सकते हो, सॉल्यूशन, ठीक है, सॉल्यूशन रीजन, ठीक है ना। इसी को हम क्या कह सकते हैं, सॉल्यूशन रीजन भी कह सकते हैं। और इसके अंदर जो पॉइंट्स होते हैं, है ना, इस फिजिबल रीजन के अंदर जो पॉइंट्स होते हैं उन पॉइंट्स के सेट को हम क्या कहते हैं, सॉल्यूशन सेट कहते हैं, ठीक है ना। क्या कहते हैं, सॉल्यूशन सेट कहते हैं, ठीक है। ड्रॉ कीजिएगा।